हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त अमन वशिष्ठ और एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Pet care में। सो अभी मॉर्निंग टाइम हो रहा है, थोड़ी थोड़ी धूप निकलने लगी है। सो ये घर के मेरे जस्ट पीछे वाली जगह है, यहाँ पर थोड़े पेड़ वगैरह लगे हुए हैं। तो यहाँ पर पहले बहुत ही ज़्यादा कूड़ा कबाड़ा पड़ा हुआ था, मतलब पत्ते ही पत्ते और बहुत ज़्यादा घास वगैरह, मतलब इतनी गंदगी थी कि मैं एक पिक शेयर करूँगा आपके साथ, आप उसमें देख सकते हैं। और अभी यहाँ पर देखो कितनी साफ़ सफाई हमने कर दी है। एक पिक जो पहले की थी और एक पिक अभी जो इसकी रिसेंट की है, वो दोनों पिक्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा और फिर आप देखना कितना डिफरेंस है। तो अभी अपना क्या है, कोई ऐसा सेटअप नहीं है जहाँ पर हम वीडियो बनाते हैं, जहाँ टाइम मिलता है कभी भी फ़ोन लेके चलते हैं हर टाइम, जब मन करता है तब वीडियो बना ली। अभी आया हुआ था सुबह एक्सरसाइज के लिए यहीं पे, अभी क्या है जिम्स क्लोज हैं तो यहीं पे थोड़ा योगा वगैरह, आसन वगैरह और रस्सी वगैरह कूदना, तो ये सब कर लेते हैं। तो संडे है आज, तो सोचा आप लोगों के लिए वीडियो भी अपलोड कर देते हैं। तो अपना कोई ऐसा पर्टिकुलर सेटअप नहीं है कि भैया Tripod लेके और एक कैमरामैन साथ में और डीएसएलआर लेके चल रहे हैं। अपना नॉर्मल एक फ़ोन होता है, एक Mic ले रखा है, तो इसी से जहाँ भी टाइम मिलता है अपनी वीडियो अपलोड कर देते हैं। ना कोई बैकग्राउंड का इतना चिंता रहती हमें। बेसिकली फोकस रहता है कि वीडियो का टॉपिक जो है वो कुछ अच्छा रहे, प्लस वीडियो का जो कंटेंट है उसी पे फोकस मेन रहता है कि वीडियो में कुछ ऐसा कंटेंट हो, कुछ ऐसी बातें बताई जाएं जिससे लोगों की मदद हो और आप लोगों की हेल्प हो सके। तो बेसिकली फोकस अपना जो रहता है वो कंटेंट पे रहता है, ना बैकग्राउंड पे रहता, ना सेटअप पे रहता, ना ही कैमरे पे रहता। बस इन्फॉर्मेशन कुछ ऐसी होनी चाहिए जिससे लोगों की हेल्प हो। तो वही है, कंटेंट पे फोकस रहा है अपना स्टार्टिंग से। तो जैसा कि Summers आ रही हैं, अभी समर में जो डॉग ओनर्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है, साथ में उनके DOGS को भी। तो उसी से रिलेटेड थोड़ी हम बात करेंगे आज की वीडियो में। तीन चार चीज़ें बताऊंगा हर जो हर डॉग ओनर को जिनका Summers में ध्यान रखना चाहिए, तो वही आज डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। कैप उतार लेते हैं, थोड़े गर्मी सी लगने लगी है अभी। एक ये हाथ दुखने लग जाता है कैमरा पकड़े पकड़े, क्योंकि कोई साथ में कभी कभी ऐसा होता है कि छोटा भाई उसका मन नहीं करता, कितना भी कह लो वीडियो बनाने का कोई बनाता ही नहीं है, तो खुद से शूट करनी पड़ती है कभी कभी। थोड़ा जब फ्रंट कैमरे से वीडियो बनाते हैं तो थोड़ा ब्राइटनेस का भी थोड़ा इशू आता है, पता नहीं कैसी दिखेगी आपको वीडियो, लेकिन फिर भी आवाज़ जहाँ तक है क्लियर आएगी, क्योंकि आवाज़ के लिए मैं इस बार Mic यूज़ कर रहा हूँ तो साउंड क्वालिटी इतनी ठीक आएगी। बेसिकली आप लोगों को कंटेंट से ही मतलब होना चाहिए कि जो बातें बोल रहे हैं वो साफ़ सुनाई दें आपको और आपकी उनसे हेल्प हो। तो अभी जैसा कि गर्मी आ रही है तो सबसे ज़्यादा जो लोगों को डाउट आएगा वो आएगा Dog Bath से रिलेटेड। वैसे मैंने Dog Bath से रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो अपलोड कर रखी है, लेकिन फिर भी जैसा हम समर केयर टिप्स की इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो सबसे पहले अभी जैसे गर्मी हो रही है तो DOGS को, जैसे जिनके पास डॉग हैं तो अभी उनके DOGS को गर्मी लगेगी, तो अभी ओनर्स क्या सोचते हैं कि अभी जैसे गर्मी हो रही है तो अपने डॉग को डेली नहलाएं तो उनसे उसके डॉग को बेनिफिट होगा। ऐसा वो सोचते हैं कि भैया डेली नहलाएंगे डॉग को कम गर्मी लगेगी और उसके लिए सही रहेगा।
तो ये चीज़ यहाँ पर ये मतलब बहुत ही बड़ी गलती लोग करते हैं, ये डाउट भी मैं आज क्लियर कर देना चाहूँगा कि आप डेली अपने डॉग को नहीं नहला सकते। मतलब नहला सकते हैं, आपका डॉग है, लेकिन नहलाना नहीं चाहिए, वो अच्छा नहीं रहता उसके लिए। अब इस पर बात करते हैं क्यों, क्योंकि हर चीज़ के पीछे का एक रीज़न होना चाहिए ना। अब मैं बोल दूँगा कि डेली नहीं नहलाना चाहिए, लोग कमेंट्स में गाली देंगे क्या बोल रहा है भाई, इसे तो कुछ पता ही नहीं है। तो हर चीज़ का क्लैरिफिकेशन देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो DOGS के जो होता है कोट, जो उसके बाल होते हैं, उसमें कुछ नेचुरल ऑयल्स होते हैं। तो आपने देखा होगा हम ह्यूमंस जब नहाते हैं उसके बाद अपने बालों में ऑयलिंग करते हैं, तो DOGS के साथ ऐसा नहीं है। कोई है ऐसा जो अपने डॉग को ऑयलिंग कर रहा है, नहला रहा है, उसके बाद उसको तेल लगा रहा है बालों में, तो ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि जो डॉग के जो हेयर होते हैं आपके डॉग के, उसमें नेचुरल ऑयल्स होते हैं। उसका जो कोट होता है वो नेचुरल ऑयल्स को रिटेन करके रखता है, जिसकी वजह से उसका कोट जो है वो शाइनी होता है और सॉफ्ट होता है। और अगर आप अपने डॉग को डेली नहलाएंगे तो उससे क्या होगा जी, उसके कोट में जो नेचुरल ऑयल्स हैं वो शेड हो जाएंगे, वो निकल जाएंगे। तो क्या होगा, उसका जो कोट है वो डल हो जाएगा और उसकी शाइन चली जाएगी और जो वो सॉफ्ट है वो वैसा नहीं रहेगा। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम होती है। तो इस वजह से हमें अपने डॉग को डेली नहीं नहलाना चाहिए और हफ्ते में मैक्सिमम दो दिन उसको बात करना चाहिए। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ कि हमें ह्यूमन शैम्पू यूज़ नहीं करना चाहिए, Dog shampoo यूज़ करना चाहिए। अब इसके पीछे भी एक रीज़न है, वो क्या है कि जो ह्यूमन शैम्पू होता है उसका पीएच जो होता है वो डिफरेंट होता है, Dog shampoo जो होता है उसका पीएच डिफरेंट होता है, क्योंकि डॉग की स्किन का पीएच और ह्यूमन की स्किन का पीएच दोनों का पीएच लेवल डिफरेंट होता है। तो जो Dog shampoo को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं वो डॉग की स्किन के पीएच को ध्यान में रखकर मैन्युफैक्चर करेंगे शैम्पू को, प्लस जो ह्यूमन शैम्पू मैन्युफैक्चर कर रही हैं जो कंपनीज, वो ह्यूमन स्किन के पीएच को ध्यान में रख के उसे मैन्युफैक्चर करेंगी। तो हमें ह्यूमन शैम्पू DOGS के लिए यूज़ नहीं करना है। साथ में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसका आपको ध्यान रखना है कि अगर आपके डॉग को टिक्स और फ्लीज नहीं है तो आपको Anti-tick Dog shampoo का यूज़ नहीं करना है। उस केस में आप एक नॉर्मल मॉइस्चराइजिंग शैम्पू यूज़ करें, कोट क्लीनिंग के लिए जो भी आपके पास शैम्पू है नॉर्मल शैम्पू यूज़ करें, मॉइस्चराइजिंग शैम्पू, Anti-tick Dog shampoo उस केस में यूज़ ना करें। तो ये तो चीज़ें होगी थोड़ी Dog Bath से रिलेटेड। उसके बाद गर्मियों में एक प्रॉब्लम जो और फेस करनी पड़ती है समर ओनर्स को, मतलब डॉग ओनर्स को सॉरी, तो वो होती है Heat Stroke की। तो इस टॉपिक पर मैंने इतनी वीडियो कोई देखी नहीं है यूट्यूब पर, इनफैक्ट एक दो ही वीडियो मेरे को मिली थी और उन पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं है, तो मतलब ज़्यादातर लोगों तक ये जानकारी जो है वो पहुंची नहीं है। और काफ़ी यूट्यूबर्स हैं, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं, काफ़ी चैनल्स हैं डॉग से रिलेटेड भी यूट्यूब पे आज के टाइम में, लेकिन उन्होंने भी शायद से, वैसे मैंने हर चैनल चेक भी नहीं किया है, लेकिन मुझे इतना अगर जैसे सर्च करते हैं ना Heat Stroke in DOGS, ऐसे सर्च करके देखना तो इतनी ज़्यादा वीडियोस अवेलेबल नहीं है किसी भी चैनल पर, और ना ही किसी ने इतनी ज़्यादा Heat Stroke पर बात करी है। तो Heat Stroke एक बहुत ही ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है <clears throat> जो Summers में आपके डॉग को फेस करनी पड़ती है। Heat Stroke बेसिकली क्या होता है, आपके डॉग की जो बॉडी का टेम्परेचर है वो काफ़ी ज़्यादा राइज कर जाता है। It's मतलब बिल्कुल ही अपोजिट है ये मतलब इसको हम फीवर फीवर कंसिडर नहीं कर सकते। It's different from fever. Fever में भी टेम्परेचर राइज होता है, लेकिन हीट स्ट्रोक में भी टेम्परेचर राइज होता है, लेकिन इसको हम फीवर नहीं बोल सकते टेम्परेचर राइज होने को, ये हीट स्ट्रोक अलग होता है। इस केस में आपके डॉग को वॉमिटिंग भी हो सकती है, डायरिया भी हो सकता है, even <clears throat> unconsciousness, even some cases में डेथ भी हो सकती है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर डिस्कस करना बनता है। तो हीट स्ट्रोक होता है आपके डॉग का जो बॉडी टेम्परेचर है वो जब सडनली राइज कर जाता है तो उस केस में हीट स्ट्रोक होता है। तो बेसिकली जो आपके DOGS होते हैं उनमें स्वेट ग्लैंड्स जो है वो प्रेजेंट नहीं होते हैं। हमारे जैसे स्वेटिंग होती है ना, तो DOGS में वैसे स्वेटिंग नहीं होती। आपने देखा होगा आपका डॉग जो है वो गर्मी के टाइम पे जीभ को बाहर निकाल के हाँफता है, जिसे हम बोलते हैं पेंटिंग। तो वो इसी वजह से पेंटिंग करते हैं ताकि वो अपनी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सके। ह्यूमंस में तो हो जाता है हमारा स्वेटिंग, तो डॉग हमारा जो हाँफते हैं पेंटिंग करते हैं, तो वो इसी वजह से होता है कि वो अपने उनके पास जो है वो स्वेट ग्लैंड्स प्रेजेंट नहीं होते, तो वो पेंटिंग करके अपनी बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं। तो Summers में क्या होता है कि जब आप अपने डॉग को बाहर ले जाते हैं डायरेक्ट, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, धूप बहुत ज़्यादा होती है गर्मियों में, तो आपका डॉग जब डायरेक्ट सनलाइट के कॉन्टैक्ट में आता है तो उस केस में आपके डॉग को हीट स्ट्रोक हो सकता है। प्लस आप अपने डॉग को, जैसे बहुत से डॉग ओनर्स होते हैं वो कहीं जा रहे हैं तो अपने डॉग को कार में बिठा के ले जाते हैं, तो क्या करते हैं कभी-कभी अपने डॉग को वो कार में ही बंद छोड़ देते हैं। तो ऐसे अगर आप अपने डॉग को किसी, किसी भी जगह पर ऐसे अनवेंटिलेटेड एरिया में, या फिर क्योंकि कार का टेम्परेचर राइज हो जाएगा थोड़ी देर में, चारों शीशे बंद है, तो ऐसे अगर अनवेंटिलेटेड जगह पे अगर आप अपने डॉग को रखेंगे तो उस केस में भी आपके डॉग को हीट स्ट्रोक हो सकता है। तो आपको क्या करना है, और आपको अपने डॉग को एक तो धूप में बाहर नहीं लेके जाना है, ठीक है। तो आपको सुबह आप अर्ली मॉर्निंग में उसको वॉक पर ले जा रहे हैं, जैसे भी अगर आप उसको घुमाने ले जा रहे हैं तो अर्ली मॉर्निंग ले जाएं, जिस टाइम पे ज़्यादा गर्मी नहीं हो, टेम्परेचर ज़्यादा नहीं हो और धूप भी ना हो। और या फिर अगर शाम को ले जा रहे हैं तो शाम को इवनिंग में ले जाएँ जबकि ज़्यादा गर्मी ना हो। तो आपको यही है कि जब धूप हो, दोपहर के टाइम डायरेक्ट सनलाइट के कॉन्टैक्ट में आपको अपने डॉग को नहीं लाना है। दूसरा आपको क्या करना है, किसी भी अनवेंटिलेटेड जगह पे आपको अपने डॉग को नहीं छोड़ना है, किसी भी बंद कमरे में नहीं रखना है या फिर किसी कार वगैरह में नहीं रखना है जहाँ पर उसको मतलब वेंटिलेशन प्रोवाइड ना हो या फिर कूलर एसी ना लगा हुआ हो। तीसरी गलती लोग क्या करते हैं, अपने डॉग को जैसे उन्होंने कहीं पे डॉग को खुला नहीं छोड़ना, मतलब घर से बाहर, जैसे अगर आपको रूम में रखना है, आप अंदर हैं तो आपको अपने डॉग को अंदर ही रखना है अपने साथ, क्योंकि मान लो आपने जैसे बाहर छोड़ दिया अपने डॉग को खुले में, तो बाहर अगर मान लो छत वगैरह पे चला गया तो उस टाइम पे धूप है, तो धूप के कॉन्टैक्ट में अगर वो पाँच दस मिनट भी रहेगा तो उस केस में भी हीट स्ट्रोक हो सकता है। प्लस आपको अपने डॉग को whole day fresh water available कराना है। अब यहाँ पर डॉग ओनर्स क्या करते हैं, जैसे किसी ने डॉग रख रखा है तो थोड़ा लापरवाही बरत देते हैं वो। सुबह उन्होंने अपने डॉग को पानी रख दिया और शाम तक वही पानी रखा रहने देंगे। अब ऐसा नहीं है कि भाई सुबह जो पानी आपने रखा वो शाम तक ठंडा ही रहेगा, उसका जो टेम्परेचर है वाटर का वो राइज़ करेगा ही करेगा, वो ठंडा पानी था वो थोड़ी देर बाद गर्म हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, टाइम टू टाइम उसका जो वाटर है वो चेंज करना है, फ्रेश वाटर उसको अवेलेबल कराना है होल डे।
तो यही दो तीन चीज़ें जिनका आपको ध्यान रखना है। प्लस आपको अपने डॉग को रनिंग या फिर एक्सेसिव एक्सरसाइज Summers में नहीं करानी चाहिए, उसके वजह से भी आपके डॉग को Heat Stroke हो सकता है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं सिम्टम्स की। तो क्या होगा, आपके डॉग की जो बॉडी का टेम्परेचर है वो सडनली राइज कर जाएगा और आपका डॉग जो है वो पेंटिंग बहुत ज़्यादा करेगा, बहुत ज़्यादा ज़्यादा हाँफने लगेगा, प्लस एक्सेसिव सलाइवेशन होगा, मतलब उसके मुंह से जो है वो लार निकलेगी और लार जो होगी वो सलाइवा जो निकलेगा वो थिक होगा। तो अगर आपको ऐसा दिख रहा है कि डॉग बहुत ज़्यादा पेंटिंग कर रहा है और एक्सेस उसके मुंह से सलाइवा निकल रहा है, थिक सलाइवा निकल रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि भाई Heat Stroke आपके डॉग को होने वाला है। तो अगर आपके डॉग को Heat Stroke हो जाए तो कैसे हम उसको घर पर थोड़ा क्या-क्या चीज़ें हम कर सकते हैं। आपको वेट के पास लेकर जाना चाहिए इमीडिएटली, लेकिन आप वेट के पास नहीं ले जा सकते। तो थोड़ा जो आप घर पर ट्राई करेंगे वो क्या करेंगे, आपको अपने डॉग को इमीडिएटली ठंडे पानी से नहलाना है, उसकी बॉडी पर ठंडा पानी गिराना है। और उसको ऐसे अगर मान लो वो कहीं बाहर गर्मी में था तो आपको उसको एक ठंडी जगह पर लेके जाना है। मतलब बेसिकली आपको क्या करना है, उसकी बॉडी का जो टेम्परेचर राइज हुआ है उसको डाउन करना है, मतलब नीचे लेके आना है, आपके अपने डॉग को कूल डाउन करना है उसके बॉडी के टेम्परेचर को। तो यहाँ पर थोड़ा बता देता हूँ कि 102 डिग्री और 102.5 यहाँ तक हम आपके डॉग का जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल रेंज में आता है। तो इससे ऊपर का अगर टेम्परेचर है तो ही हम उसको मतलब हाई टेम्परेचर में कंसिडर करेंगे या फिर फीवर में कंसिडर करेंगे। 102 और 102.5 तक नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर माना जाता है DOGS का। तो बेसिकली आपको अपने डॉग को कूल डाउन करना है। आपको उसके सर पे आप आइस पैक वगैरह रख सकते हैं, बर्फ़ का ठंडा पानी लेना, कोई कपड़ा भिगो के ठंडे पानी में उसके आप रख रहे हैं, हेड पे रख सकते हैं, फोरहेड पे, प्लस उसको नहला सकते हैं ठंडे पानी से। बेसिकली आपको कूल डाउन करना है या फिर उसको इमीडिएटली एसी में, एसी में शिफ्ट करें। तो आपके डॉग को आपकी बॉडी का टेम्परेचर कूल डाउन करना है और उसका टेम्परेचर मेजर करते रहें। 103 डिग्री के आसपास जब उसका टेम्परेचर आ जाए तो आपको ये जो प्रोसीजर है वो स्टॉप कर देना है। आइस पैक जो लगा रहे हैं वो लगाना बंद कर देना है। ठंडे पानी से आप जो उसको नहला रहे हैं वो भी बंद कर देना है। और आपको अपने डॉग को एक फ्रेश वाटर, ठंडा पानी पिलाना भी है। तो ये तीन चार चीज़ें आप कर सकते हैं और उसके बाद आप अपने वेट से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो अभी हमने बात कर ली Dog Bath से रिलेटेड, दूसरी हमने बात कर ली Heat Stroke से रिलेटेड। ये दो प्रॉब्लम्स आती हैं। हाँ, और एक तीसरी प्रॉब्लम अभी टिक्स की भी आ जाती है गर्मियों में। तो टिक्स के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, एक Anti-tick Dog Shampoo आता है वो यूज़ कर सकते हैं। मैं हिमालय का यूज़ करता था, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है। प्लास्टिक पाउडर आते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। स्पॉट ऑन आता है जो कि बैकबोन पे डॉग की लगाया जाता है। तो ये दो तीन चीज़ें होती हैं, ये आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी एक इंजेक्शन भी होता है। और एक दो प्रॉब्लम आती है, जैसा कि अभी बहुत लोगों की गर्मियों में क्या होगा कि डॉग जो है वो खाना खाना कम कर देंगे। बहुत से लोगों का कमेंट में आता है कि मेरा डॉग खाना नहीं खा रहा है, जब से गर्मियाँ स्टार्ट हुई हैं उसने दो टाइम खाता था, एक टाइम ही खाना, मतलब एक टाइम का खाना बंद कर दिया है, बस एक ही टाइम खाता है, और उसमें भी एक टाइम में भी वो जितनी क्वांटिटी पहले देते थे उससे आधा ही खा रहा है। तो ये एक प्रॉब्लम अभी काफ़ी आने वाली है, इवन कमेंट्स में मैं नोटिस कर ही रहा हूँ, आने लगी है। तो अभी रिसेंटली जैक और फ्लेक्सी के साथ भी ये प्रॉब्लम आई थी कि फ्लेक्सी ने बिल्कुल खाना बंद ही कर दिया था मतलब एक टाइम भी उसको ज़बरदस्ती डांट डांट के उसके साथ बैठ के बड़ी मुश्किल से खिला रहे थे। और इवन जैक तो इतना बड़ा फूडी है, वो फ्लेक्सी का खाना भी खुद से खाया था और तीन टाइम तक उसको अगर तीन टाइम देंगे फिर भी उसके बाद वो ऐसे रिएक्ट करता है जैसे मतलब उसे हम खाना ही ना दे रहे हो, कहीं पे भी मतलब भूखों की तरह घूमता रहेगा, भाई भाई खिला दो खिला दो पूरे दिन। इवन उसके सामने भी अगर हम बाउल रख रहे थे वो खा ही नहीं रहा था, जो कि तीन टाइम खाने वाला है, तीन चार टाइम अगर उसको डे में खिलाएँ तो भी उसके लिए मतलब इनसफिशियंट सही रह जाता है वो, जैसे कि भूखा ही रह गया हो तो वो भी इस टाइम पे खाना बंद कर दिया था। तो इस केस में आप क्या करें, लीवर टॉनिक यूज़ कर सकते हैं। तो फ्लेक्सी का भी यह था दो तीन दिन से, एक दिन तो उसने पूरे दिन ही खाना नहीं खाया, मतलब शाम को फिर उसका बड़े ज़बरदस्ती उसको खिलाया गया डांट के। तो अभी मैंने लिव फिफ्टी टू का एक टॉनिक दोनों के लिए लेके आया हूँ। <clears throat> तो अभी क्या हुआ है, कल मैंने देखा जैसे ही मैं जैक और फ्लेक्सी का अलग अलग बाउल में फिर से नोटिफिकेशन खाना रखता हूँ, दोनों अपना फिनिश करते हैं। तो अभी लिवर टॉनिक देने के बाद मैंने देखा कि फ्लेक्सी ने कल क्या किया, अपना बाउल जल्दी से फिनिश किया और उसके बाद जाके जैक के बाउल में भी खाने लग गई। और जबकि उसके एक दिन पहले तक वो पूरे दिन उसको ज़बरदस्ती डांट डांट के खाना खिला रहे थे, तब भी नहीं खा रही थी। तो गर्मियों में ये प्रॉब्लम आ जाती है, स्टमक अपसेट हो जाता है, तो आपको लिवर टॉनिक यूज़ करना है अगर आपका डॉग खाना नहीं खा रहा है, क्योंकि मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिला है। जैक ने भी मतलब जितना खाना वो खा रहा था उससे आधा खाना मतलब आधा कर दी थी अपने, उसने अपनी डाइट, प्लस फ्लेक्सी ने खाना बिल्कुल बंद कर दिया था। तो तीन दिन से मैं इनको लिवर टॉनिक दे रहा हूँ और फिर से ये अपनी नॉर्मल डाइट पे आ चुके हैं। तो ये प्रॉब्लम भी Summers में आती है, इसका भी आपको ध्यान रखना है। और एक प्रॉब्लम आती है, वो आती है शेडिंग से रिलेटेड। इस पर मैंने डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, लेकिन बहुत से लोग जो हैं वो जिनके डॉग की एक्सेसिव शेडिंग हो रही है, रुक नहीं रही है, मतलब जितनी शेडिंग होनी चाहिए उससे ज़्यादा हो रही है, या फिर हेयर्स हेयर लॉस हो रहा है, स्किन इन्फेक्शन की थोड़ी कंडीशन है, तो वो क्या कर सकते हैं, ये जो चीज़ है ये हो सकती है ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड की डेफिशिएंसी की वजह से, क्योंकि ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स ये दोनों ही आपके डॉग की स्किन और कोट दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इन केस अगर आप अपने डॉग को एक न्यूट्रिशनल डाइट नहीं दे पा रहे हैं, अगर किसी भी तरीके से आपके डॉग की डाइट में ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स की डेफिशिएंसी हो जाती है, तो उस केस में आपके डॉग को एक्सेसिव शेडिंग हो सकती है, हेयर लॉस भी हो सकता है। तो आप क्या कर सकते हैं, सैल्मन ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बी फार्स का सैल्मन ऑयल आता है, तो सैल्मन ऑयल रिच होता है ओमेगा थ्री और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड में, तो अगर आप यूज़ करेंगे तो शेडिंग में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। लेकिन सैल्मन ऑयल जो है वो थोड़ा महंगा आता है, तो उस केस में अगर आप सैल्मन ऑयल यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं, एक हिमालय का सप्लीमेंट आता है फरग्लो के नाम से। तो अगर आपके डॉग को कोई भी स्किन से रिलेटेड इशू है या फिर एक्सेसिव शेडिंग हो रही है तो आप हिमालय का यूज़ कर सकते हैं फरग्लो का, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। प्लस जैक के लिए, जैक के भी अभी जैसे ज़्यादा शेडिंग हो रही थी, प्लस थोड़ा सा स्किन इन्फेक्शन की उसको प्रॉब्लम थी, तो मैंने अभी हिमालय ग्रो, हिमालय का फरग्लो देना उसको स्टार्ट किया है, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मेरे को देखने को मिला है, तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं।
तो बस यही तीन चार चीज़ें थी जो मेरे को लग रहा था कि डिस्कस करनी चाहिए आप लोगों के लिए। आप लोगों को भी Summers में ये फेस करनी पड़ सकती है, हर डॉग ओनर को ये इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। तो यही थी आज की हमारी वीडियो आई, मुझे थोड़ा लग रहा है लंबी हो गई वीडियो, बट सारे पॉइंट्स कवर करने ज़रूरी थे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, आपको लगता हो कि हाँ भाई थोड़ी बहुत आपकी वीडियो से हेल्प हुई है, ये जो टॉपिक मैंने बताए हैं सही है, इन पर मतलब आप इनको निगलेक्ट कर रहे थे, ये पॉइंट बताने ज़रूरी थे, आपको लग रहा है कि थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you.